स्टार्टअप इंडिया की वेबसाइट पर बेहद आसानी से आप अपने स्टार्टअप को रजिस्टर कर सकते हैं और सरकार के कारोबार को आसान बनाने के मंसूबे में शामिल होकर खुद के ख्वाबों को ताबीर कर सकते हैं। किसी भी कारोबार या सरकारी मंसूबे को कामयाब बनाने में मोबाइल एप्लीकेशंस आज एक कलीदी किरदार अदा कर रही हैं। आज किस तरह से मोबाइल ऐप डेवलपर स्टार्टअप दूसरे कारोबार और सरकारी मंसूबों को नई सिमत अदा कर रहे हैं, इसका जायजा लेने के लिए हम मौजूद हैं एक कामयाब स्टार्टअप बन चुके Fluper के दफ्तर में।
Kaamyaab Hindustan.
नाजरीन आदाब। Kaamyaab Hindustan एक ऐसा हिंदुस्तान जहां पर आज का युवा हिंदुस्तान की तरक्की में न सिर्फ शामिल हो रहा है बल्कि दूसरे युवाओं के लिए भी एक मिसाल बन रहा है। नौजवान हिंदुस्तान है और यहाँ पर नौजवान अपनी तकदीर तो लिख ही रहे हैं, एक ऐसी मिसाल भी कायम कर रहे हैं जो दिखाता है कि सचमुच हिंदुस्तान स्टार्टअप इंडिया की तरफ बढ़ रहा है। स्टार्टअप इंडिया एक ऐसी कोशिश जिसमें हमने देखा कि किस तरीके से युवाओं ने अपने लिए एक मकाम तो बनाया ही है, साथ ही साथ रोज़गार की कई उम्मीदें दूसरे नौजवानों के लिए भी पैदा की हैं। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी फील्ड के बारे में जो बहुत ही अहम है। दरअसल आप जब स्टार्टअप के बारे में सोचते हैं तो ज़्यादातर आपके जहन में आता है कि एप्लीकेशंस, या आपके मोबाइल में आपने देखा होगा कि आज एप्लीकेशंस या मोबाइल ऐप्स हमारे लिए कितने ज़रूरी हो गए हैं। कहीं आना जाना है, कुछ खाना पीना है, हम देखते हैं ऐप्स हमारी ज़िंदगी का अहम हिस्सा हैं और ज़्यादातर स्टार्टअप्स इसी आइडिया के साथ शुरू होते हैं। अब सोचिए एक ऐसे स्टार्टअप के बारे में जो इन सभी के सपनों को साकार करने के लिए एप्लीकेशंस को डिज़ाइन करता हो। आज हम बात करने वाले हैं Fluper की और Fluper के बहुत ही नौजवान सीईओ और फाउंडर अंशुल की। अंशुल शर्मा इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। अंशुल, आ, एक बहुत बढ़िया काम आप कर रहे हैं और जैसा मैंने कहा कि एप्लीकेशन की दुनिया जो है वो एक ऐसी दुनिया बन गई है जहां हमको लगता है कि हर स्टार्टअप इसी से शुरुआत कर रहा है या स्टार्टअप का मतलब भी एप्लीकेशन एक तरीके से बनता चला जा रहा है। मुझे ये बताएं कि ये एप्लीकेशन का मार्केट कितना बड़ा है और स्टार्टअप इंडिया से क्या एप्लीकेशन या ऐप बनाने वाले जितने युवा जुड़ रहे हैं उनके लिए उतने ऑप्शंस भी हैं, उतनी उतनी अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं भारत में।
आ, सर पहले तो आपका धन्यवाद कि आ, आपने इतना बड़ा मौका दिया हमें रिप्रेजेंट करने का अपनी कंपनी को। एप्लीकेशंस मेरे ख्याल से आज के टाइम में सिर्फ आ, मेरे ख्याल से सिर्फ बिज़नेस के लिए ही नहीं, हर चीज़ में आप चाहे लॉन्ड्री देख लीजिए आप, चाहे ग्रोसरी देख लीजिए आप, चाहे टैक्सी देख लीजिए आप, चाहे कोई आपको सपोज़ पेमेंट की एप्लीकेशन बनानी है या फिर आपको पेमेंट एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र करना है, तो हर जगह में एप्लीकेशन का बिल्कुल बहुत बड़ा योगदान है। आज के टाइम पे अगर हमारा सात बिलियन का देश पूरा वर्ल्ड है, तो उसमें आज 90 परसेंट अगर आप देखें 90 प्रतिशत मैक्सिमम जो बिजनेस रेवेन्यू निकल के आ रहा है वो एप्लीकेशन से निकल के आ रहा है। तो ये एक ऐसी मार्केट है जो सिर्फ इंडिया में ही नहीं, वर्ल्ड में सबसे बिगेस्ट मार्केट है और ये बाय 2020 तक ये कम से कम सात बिलियन तक पहुंचने वाला है।
किसी भी startup के लिए अगर बात की जाए तो कैसे आप लोगों को मदद करता है या आप कैसे startup की दुनिया में स्टार्टअप इंडिया की मदद देख पा रहे हैं, किन किन पॉइंट्स पर मदद हुई है?
सर पहले तो इमोशनल अगर मैं देखूं, इमोशनली, क्योंकि आज के टाइम पे कोई भी युवा है वो ये चाहता है कि पैसे से ज़्यादा उसको जो माँ बाप हैं या उसके जो फ्रेंड्स हैं या उसके जो क्या नाम है सोसाइटी है उसे एक्सेप्ट करे। अपने बिजनेस को बड़ा करने में जितनी मेहनत पैसे की लगती है उससे ज़्यादा आपके लोगों की लगती है, आपको मोटिवेशन चाहिए होती है। वो मोटिवेशन स्टार्टअप इंडिया की वजह से पॉसिबल हुई है। आज के टाइम पे हर घर में एक startup खुल रहा है, क्यों खुल रहा है उसका रीज़न ही यही है कि आज के टाइम पे जो हमारे पेरेंट्स हैं, जो हमारी फैमिली है, वो हमें एक्सेप्ट कर रही है, क्योंकि आज के टाइम पे स्टार्टअप इंडिया ने एक ब्रांड बना दिया। एक स्टार्टअप इंडिया आज सिर्फ एक लोगो नहीं है, ये या एक समिट नहीं है या एक इनिशिएटिव नहीं है। आज के टाइम पे हर युवा ये कहता है यार मोदी सर या हमारे जो स्टार्टअप इंडिया का इनिशिएटिव है वो आज के टाइम पे स्टार्टअप इंडिया ने इतना बड़ा कर दिया कि आज के टाइम पे लोग ये सोचते हैं कि हाँ मुझे startup खोलना है, देखो स्टार्टअप इंडिया है, मुझे हेल्प मिल जाएगी, या मुझे अगर startup खोलना है तो मेरे पास ये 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 सारे ऑप्शंस हैं। ऑप्शंस में सिर्फ पैसा ही नहीं, एक ओवरऑल मार्केट बनाया। जो हमारे यहाँ पे मिसिंग था वो इकोसिस्टम मिसिंग था, वो फील्ड नहीं थी कि हम हम कहीं पे जाएं तो हमें startup की बुरी नज़र से देखा जाता था कि यार startup हो, कितने लोग होंगे, चार लोग होंगे, तीन लोग होंगे। आज के टाइम पे वो startup इतना बड़ा हो चुका है कि आज अगर कोई पर्सन दो लोग भी लेके चल रहा है, अरे यार startup है, हाँ कुछ कर रहा है। तो ये चीज़ निकल के आई पाँच से दस साल के बीच में, क्योंकि वो एक ब्रांड मिला, एक एक अप्रिशिएशन मिला, एक वो एक जज्बा मिला लोगों को कि वो आगे आके अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं फ्रीली, उन्हें कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, वो फ्रीडम मिला।
तो आपके यहाँ प्रोडक्शन कैसे होता है वो हम समझना चाहेंगे, किस तरह से काम होता है वो भी हम चाहेंगे कि आप हमको ज़रूर दिखाएं।
बिल्कुल सर, आइए प्लीज़ आइए।
जैसे ही स्टार्टअप की बात होती है, अपने धंधे की या आप खुद को एंटरप्रेन्योर बनाने की बात होती है, तो सबसे पहले जहन में आता मेरे पास पैसा नहीं है, मैं स्टार्टअप कैसे शुरू कर सकता हूँ। लेकिन अब हम देख रहे हैं लीन स्टार्टअप्स का ज़माना है, एक ऐसा ज़माना है जहाँ पर बहुत छोटी पूंजी के साथ बड़े स्टार्टअप्स को भी या बड़ी कंपनीज़ को भी तैयार किया जा रहा है। मेरे साथ इस वक्त कंपनी की chief operating officer Richa Sharma मौजूद हैं। ऋचा, ये बहुत चैलेंजिंग होता है कि आपके पास अगर पूंजी कम है तो आप स्टार्टअप नहीं लगा सकते, ऐसी आम तौर पर सोच है। आप लोगों ने कैसे शुरुआत की थी? क्या आपके पास फिनेंसेस मजबूत थे या कम होने के बावजूद आपने किस तरीके से ख़ुद को तैयार किया इस चीज़ के लिए?
स्टार्टअप इंडिया की जब स्कीम आई आज से कुछ साल पहले, हाँ ये बहुत बड़ा मिथ था कि हम जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा हो सिर्फ वही स्टार्टअप कर सकते हैं और बहुत पैसे की रिक्वायरमेंट है और तभी जाके हम एक बड़े लेवल पे ही कोई चीज़ शुरू कर सकते हैं, तभी वो सक्सेसफुल होगा। बट ऐसा नहीं है। अब अब का जो ज़माना आया है उसमें आपका जो आइडिया है वो यूनिक होना बहुत ज़रूरी है। पहले तो कि आप क्या आइडिया और क्या मार्केट पे स्टडी करी है आपने उस आइडिया में, हो सकता है उस आइडिया से रेलेवेंट बहुत सारे और भी आपके पास फिगर्स और फैक्ट्स अवेलेबल हैं। उसके बाद आइडिया के बाद आता है फाइनेंस। कम पैसे में इसको स्टार्ट किया जा सकता है। जब हम छोटे बजट्स की बात करते हैं तो हाँ ये होता है कि लिमिटेड रिसोर्सेज होती हैं हमारे पास, तो हमें बहुत चूज़ करना पड़ता है कि हम कहाँ अपना बेस बनाएं, कहाँ कॉर्पोरेट ऑफिस स्टार्ट करें, किन लोगों को हायर करें, क्योंकि बहुत सारे लोग भी ऐसे होते हैं जो स्टार्टअप में कदम रखने से डरते हैं। बट आज के टाइम पे लोगों का माइंडसेट, जो एक मनोस्थिति है वो बदल चुकी है। लोग अब बहुत चाहते हैं कि स्टार्टअप में काम करें, नए आइडियाज़ को इवन इंटरनेशनल मार्केट पे एक्सेप्टेंस मिली है। ऑब्वियस सी बात है, जो स्टार्टअप इंडिया का एक कॉन्सेप्ट आया था वहाँ उससे एक बहुत बूम मिली। जो एंटरप्रेन्योर्स बनना चाहते थे उन्हें एक मोटिवेशन मिली कि हाँ हमारे लिए स्कोप है।
अब आगे क्या, मतलब आगे आप लोगों की क्या एक्सपेक्टेशन है, आपको क्या लगता है और क्या कदम होने चाहिए जिससे ये जो स्टार्टअप इंडिया का मूवमेंट शुरू हुआ है ये और रफ्तार पकड़े और तेज़ी से आगे बढ़े?
देखिए, अब के टाइम पे जो नई गवर्नमेंट ने स्कीम्स चलाई हैं उसमें एमएसएमईज़ को लोन मिलना आसान हो चुका है और हम क्या कर सकते हैं, कुछ अपना इन्वेस्टमेंट करें, कुछ बिना कोलेट्रल के भी हम ऐसा कर सकते हैं कि सीडीआरआई के थ्रू हम लोन ले सकते हैं बैंक से। अगर हमारे पास कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है उसको स्टार्ट करने के लिए हमें कैश क्रेडिट मिला जा सकता है। तो ये जो हमारे को एक ईज़ मिला है उससे कई लोगों ने अपने आप को एंटरप्रेन्योर साबित करने की कोशिश में एक मुहिम छेड़ी गई है। बट हाँ, अभी भी जैसे देखिए कई, क्योंकि जीएसटी एक नया मुद्दा है, अभी भी काफ़ी गर्म मुद्दा माना गया जा रहा है, तो उसमें थोड़ी सी और चाहेंगे कि सरकार से हमें और मदद मिले, हमें थोड़ी सी राहत दी जाए उस जीएसटी को लेकर, क्योंकि जो छोटे स्टार्टअप हैं उन पे जीएसटी की जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है तो थोड़ा अभी के लिए सप्रेस किया जाए जिससे कि वो और बूम कर सके। इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स हमें दिए जाएं जिस पे हम अपने नए नए आइडियाज़ को प्रस्तुत कर सके और हमें जो फंडिंग है, जो इन्वेस्टमेंट्स हैं, वो इंस्टेड ऑफ बाहर से मिलने से अच्छा है हमें अपनी सरकार से भी मिलनी चाहिए।
जैसा मैंने कहा कि बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो स्टार्टअप इंडिया के ज़रिए नए स्टार्टअप्स को मिल रही हैं, और जब आप Fluper जैसे स्थापित स्टार्टअप हो जाते हैं तो और नौजवानों के लिए रोज़गार मुहैया करवा पाते हैं। आ, अंशुल का ये जो स्टार्टअप है Fluper, इसमें अभी इस वक्त 300 के करीब एम्प्लॉयज़ हैं और ये सभी 30 साल आ, से बहुत कम उम्र के या बहुत ही नौजवान हैं जो पढ़ाई कर रहे हैं। इन्हें शुरुआत से ही रोज़गार और कैसे फिर आने वाले समय में एंटरप्रेन्योरशिप को सीखा जा सकता है वो यहाँ पर काफ़ी सारे नौजवान सीख पा रहे हैं। अंशुल, ये बताइए इस टीम को मैनेज करना, क्योंकि आप खुद भी यंग हैं, महज 26 साल की उम्र है और आ, करीब पाँच साल पहले इसकी शुरुआत की थी, तो कितनी छोटी उम्र में, महज 21 साल की उम्र में एक स्टार्टअप की शुरुआत करना, फिर इतनी बड़ी टीम को डेवलप करना, क्या चैलेंजेस आते हैं और कैसे मैनेज करते हैं?
सर, मेजर जो चैलेंज आ रहा है अभी इस टाइम पे वो सबसे बड़ा ये है कि यंग लोगों के साथ उनके दिमाग को पकड़ना। अभी जो जितने भी हम यंग लोग हैं वो एक जगह पे सीमित नहीं है। ज़्यादातर कोई ये भी कह रहा है कि मुझे ये भी करना है, मुझे ये भी करना है, कोई ये कहता है कि मुझे इस फील्ड में जाना है, कोई भी ये कह रहा है मुझे इस फील्ड में जाना है। तो सबसे बड़ा जो चैलेंज आता है कि उनके उनको समझाना कि आप इसमें बेहतर हैं, इसी में जाइए, क्योंकि आजकल जो यंग लोग हैं वो कहीं ना कहीं अपने सीनियर्स और अपने पेरेंट्स की बातों में ज़्यादा आ रहे हैं। वो अपने ऊपर क्या नाम है इतना भरोसा नहीं कर रहे हैं कि मुझे मेरी जो स्किल है वो वो ही पर्सन बता सकता है जो मेरे साथ या मेरी जो एक्सपीरियंस्ड हो, जो बहुत सालों से काम कर रहा है। जैसे मेरे को, मैंने जब ये कंपनी स्टार्ट करी थी उससे पहले मैंने भी काम किए हैं, तो मैंने जब काम किया तो मैंने टेक्नोलॉजी की डेवलपमेंट से स्टार्ट किया था, लेकिन मैं उसमें बेहतर नहीं था, लेकिन मुझे लगता था मैं बहुत बेहतर हूँ, क्योंकि पहले के टाइम पे यही होता था कि आपको डेवलपमेंट करनी है, आप कुछ और सोच नहीं सकते। तो जो मेरे सीनियर्स थे, आ, मेरे जैसे लोग, मेरे मेंटोर्स, उन्होंने मुझे समझाया, नहीं अंशुल तुम डेवलपमेंट में अच्छे नहीं हो, तुम बातों में अच्छे हो, तुम सेल्स में जाओ। तो मैंने उस बात को कैप्चर किया और मैंने समझा कि अगर ये इतना एक्सपीरियंस पर्सन बोल रहा है तो वो ऐसे ही नहीं बोल रहा होगा, वो कुछ सोच समझ के मेरी स्किल को निकाल रहा होगा। तो यही सबसे बड़ा चैलेंज है कि इन लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे लेके आना।
अच्छा, जब भी हम बिज़नेस की या स्टार्टअप की बात करते हैं तो उसमें सिर्फ इनोवेशन, जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, एक एंगल पर नहीं होता है कि आपने प्रोडक्ट डेवलप कर लिया तो कुछ इनोवेशन कर दिया। मार्केटिंग को भी इनोवेट करना पड़ता है, ब्रांडिंग को भी इनोवेट करना पड़ता है, और सेल्स जिसकी बात की अभी अंशुल ने, वो उनका अच्छा मजबूत एरिया था। तो आपका सेल्स कैसे चल रहा है और किस तरह से आपकी टीम काम करती है, वो भी ज़रा हमको बताइए।
मैं ज़रूर आपको अपनी वीपी सेल्स आकांक्षा पांडे से मिलवाना चाहूँगा, वो आपको बेहतर एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हम कैसे कर रहे हैं, क्योंकि आ, उन्होंने जब ज्वाइन किया उन, उनको जो चैलेंजेस आए वो उससे बेहतर कोई नहीं जानता, क्योंकि वो भी एक फ्रेशर थी और आज वीपी सेल्स है।
किसी भी स्टार्टअप के लिए सेल्स बहुत ज़रूरी है। आपके पास प्रोडक्ट है, आपके पास विजन है, लेकिन आप बाज़ार में कैसे जाएंगे, कैसे अपने प्रोडक्ट को अपने कस्टमर्स तक पहुंचाएंगे, कंज्यूमर्स तक पहुंचाएंगे, ये बहुत ज़रूरी होता है, ख़ास तौर पर स्टार्टअप की टीम में। अगर शुरुआती दौर में आपकी फाउंडिंग टीम में ही कोई ऐसा शख्स हो जो इस चीज़ को समझता है तो ये आपके लिए बहुत आसान हो जाता है। Fluper में अंशुल की खुद की सेल्स की समझ बहुत अच्छी थी और उन्हें साथ मिला वाइस प्रेसिडेंट हैं आकांक्षा पांडे Fluper की, उनका आकांक्षा बहुत शुरुआत से इस कंपनी की शुरुआत से, स्टार्टअप की शुरुआत से जुड़ी हुई हैं। आकांक्षा, मुझे ये बताएं कि आ, किस तरह से सेल्स आप लोग करते हैं और स्टार्टअप्स को जब शुरुआती सेल्स होते हैं उस समय क्या ध्यान रखने की ज़रूरत है?
आ, तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी, जैसे स्टार्टअप्स में जो मेजर स्टेप होता है वो सेल्स होता है, क्योंकि प्रोजेक्ट्स तभी आएंगे जब हम सेल्स करेंगे। और सेल्स में स्टार्टअप्स में ये बहुत दिक्कत होती है कि आ, हम नए हैं मार्केट में तो हमारे पास एज सच बहुत ज़्यादा चीज़ें दिखाने के लिए नहीं है। बट ऑब्वियसली अगर हमें क्लाइंट से एक रिलेशन बनाना है तो हमें उन्हें चीज़ें दिखानी पड़ेंगी, चाहे हमने बनाई है या नहीं बनाई है। और वो चीज़ का हमारे अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अगर हम क्लाइंट को कह रहे हैं कि ये चीज़ हमने बनाई है तो उसको हमारी बात से जस्टिफाइड हो जाना चाहिए कि हाँ ये बात उन्होंने ही बनाई है। तो स्टार्टिंग में जब हम इनिशियली सेल्स कर रहे थे तो बहुत सारे चैलेंजेस ये थे। सबसे एक मेजर चैलेंज है कि स्टार्टअप्स पे आ, लोगों को ट्रस्ट नहीं होता है। वो कहते हैं कि हम आप पे भरोसा कैसे कर लें, आप आज हो कल नहीं, क्या पता। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा मेजर पॉइंट आता है। तो मेरा जो हमारा मानना है इस टर्म में वो ये है कि सबसे पहले हम जो बिलीव करते हैं वो ये करते हैं कि पहले हम क्लाइंट से बात बाद में करते हैं, पहले हम उससे एक रिलेशन बिल्ड करते हैं ताकि क्लाइंट एक कंफर्टेबल जोन में आ जाए। अगर सपोज़ वो मुझसे कोई चीज़ें शेयर कर रहा है, वो मुझसे तभी शेयर करना स्टार्ट करेगा जब वो थोड़ा मेरे साथ कंफर्टेबल हो जाएगा। लाइक उसे लगेगा कि हाँ we are like a family, तो अब मैं इससे बात शेयर कर सकता हूँ। तो जब भी हम बात स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं बात स्टार्ट करती हूँ कि आप कैसे हो, आपकी फैमिली कैसी है, आपका बिजनेस कैसा चल रहा है और आपके वहाँ पे माहौल कैसा है, वेदर कैसा है, ये सारी। तो उसको एक थोड़ा कंफर्टेबल जोन लगता है, क्योंकि बाकी कंपनीज क्या होती हैं, फ़ोन करती हैं hello I am from this company और आपको मोबाइल एप्लीकेशन चाहिए क्या, मेरे को ये रिक्वायरमेंट मिली। तो वो एक बहुत गलत अप्रोच है। कोई भी एक पर्सन है वो आपके लिए स्ट्रेंजर है, तो वो आपसे कभी भी अपने आइडिया कोई भी चीज़ तब शेयर करेगा जब उसको एक सिक्योरिटी लगेगी। तो हम जब बात करते हैं, हम इस तरीके से बात स्टार्ट करेंगे, वो हमसे चार बातें वो भी पूछेगा, तो उसके बाद हम बीच में बोलेंगे कि हाँ तो मैंने मतलब देखा जैसे कि आपको ऐप की रिक्वायरमेंट है, तो क्या हम उस पर बात कर सकते हैं, या फिर जब भी आपका राइट टाइम हो तब हम बात करें।
कुल मिलाकर आपको एक रिलेशन बिल्डअप पर जाना चाहिए, क्योंकि आपका कंज्यूमर जो होता है वो सिर्फ एक प्रोडक्ट सेलिंग के लिए आपके लिए नहीं, उसके साथ अगर लॉन्ग टर्म रिलेशंस या एक विश्वास आप जोड़ते हैं तो ये आप किस तरह के कस्टमर्स को, कंज्यूमर्स को आप लोगों ने फोकस किया या टारगेट किया, कहाँ से आपके पास ज़्यादातर कंज्यूमर्स आते हैं?
सो बेसिकली अगर मैं कस्टमर्स की बात करूँ तो हमारा मेजर कस्टमर बेस है गल्फ़ कंट्रीज़, चाहे वो सऊदी हो, दुबई हो, कुवैत हो, जॉर्डन हो, ये सारी कंट्रीज़। तो मेजर चैलेंज वहाँ पे ये है कि उन लोगों के पास पैसा है, आइडिया है, बट उन्हें पता नहीं है कि कैसे इम्प्लीमेंट करना है। कंपनीज बहुत जल्दी गिव अप कर देती है क्योंकि उनकी प्रोसेस होती है कि ठीक है ये आपकी रिक्वायरमेंट है, ये इसकी प्रोसेस है, ये फॉलो करो। अब उन्हें पता ही नहीं है कि वो प्रोसेस कैसे फॉलो करनी है। तो हम उन्हें लाइक एक बिल्कुल जैसे फर्स्ट क्लास का एक बच्चा होता है उसे from zero A B C D बिल्कुल बताना पड़ता है, तो उस तरीके से हम उन्हें ट्रीट करते हैं कि like a step, first step ये है तो इसमें ऐसे होता है, इसमें ऐसे होता है, तो उनके आइडिया पे हमें फोकस करना है। और कभी भी क्लाइंट अगर फर्स्ट स्टेप पे आपसे पूछ रहा है कि भाई मेरे को कितने पैसे इन्वेस्ट करने पड़ेंगे, तो कभी भी बिना जाने कि उसे क्या चाहिए अगर आप उसे कॉस्ट बताओगे तो वो बहुत गलत इंप्रेशन पड़ता है। कभी भी हमें डायरेक्टली बिना जाने कि उसकी एग्जैक्ट रिक्वायरमेंट क्या है उसे नहीं बतानी चाहिए कि क्या कॉस्ट होगी, तो उससे क्लाइंट के दिमाग में जाता है अभी तो उसे पता भी नहीं है और ये मुझे पैसे बता रहा है, मतलब ये पैसों के लिए ही काम कर रहा है। तो सबसे पहले हम उसको पूरा भरोसा दिलाते हैं कि उसका आइडिया बहुत सिक्योर है, सारी चीज़ें।
क्लाइंट से आपके पास एक क्वेरी जनरेट होती है या वो आपसे आ, कोई प्रोडक्ट बनवाना चाहते हैं, ख़ास तौर पर जब एप्लीकेशंस की बात होती है, तो उसके बाद में आप कैसे उसे एनालाइज करते हैं और किस तरह से अपना फीडबैक देते हैं या कुछ करेक्शंस का सुझाव आप अपने क्लाइंट को देते हैं, ये बताने के लिए अदिति मेरे साथ मौजूद हैं। अदिति प्री सेल्स मैनेजर हैं Fluper के साथ। अदिति, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि किस तरीके से आप लोग यहाँ फ़िल्टर करते हैं या कैसे फिर क्लाइंट की बात को आगे बढ़ाते हैं?
सर बेसिकली क्या होता है, जब भी हमारे पास कोई रिक्वायरमेंट आती है तो उसमें क्लाइंट का एक बेसिक डिस्क्रिप्शन होता है कि दैट इज़ वेरी ब्रीफ कि उसको कैसा सिस्टम चाहिए, कैसे वो इन्विजन कर रहा है। फिर उसके आइडिया को प्रॉपर एक ऐप में या फिर एक प्रोजेक्ट में कैसे ट्रांसफॉर्म करना है, वो हमारा मेन रोल होता है। सो बेसिकली उसकी हम एक थ्रू आउट आर एन डी करते हैं अपने बेसिस पर। उसके बाद हम बेसिकली या तो फिर कोई डॉक्यूमेंट ड्राफ्ट करते हैं या फिर एक हम ब्लूप्रिंट सॉर्ट ऑफ तैयार करते हैं जिसको हम अपनी टर्म्स में वायर फ्रेम्स बोलते हैं।
ये ब्लूप्रिंट ही है आपका जो अभी लगा।
Exactly, so that is a basic structure of a application.
हम्म
So इसमें कुछ भी भी फाइनलाइज नहीं होता है।
हम्म
बेसिकली हम ये बताते हैं कि हमारा एप्लीकेशन के मेन मेन मॉड्यूल्स इस तरह से होंगे, ये हम स्ट्रक्चर इस तरह से उसका तैयार कर आगे प्रोसीड कर सकते हैं। सो, इसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन्स अलग अलग बनाई गई हैं हर एक मॉड्यूल के रिगार्ड्स में।
हम्म
जैसे स्प्लैश स्क्रीन आपका, फिर ट्यूटोरियल्स स्क्रीन्स आती हैं, फिर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आता है। सो, उसमें हमारे क्या क्या फील्ड्स होंगे वो हमारे प्रोसेस में हम लोग डिफाइन करते हैं। सो, जब ये बेसिक स्ट्रक्चर तैयार हो जाता है फिर हम ये क्लाइंट को प्रोवाइड कराते हैं। सो, उसके बाद क्लाइंट इसको रिव्यू करता है एंड अपने वो कमेंट्स देता है। उसके बेसिस पर फिर हम इसको फॉर्मुलेट करते हैं, उसके चेंजेस इम्प्लीमेंट करते हैं। तो इस तरह से एक बेसिक स्ट्रक्चर हमारा तैयार होता है।
आपके पास पूरी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, आपको ये पता है कि क्या कमियां रह गई हैं, कॉम्पिटिटिव मार्केट क्या है, लेकिन उसके बाद आप उस एप्लीकेशन को कैसे डिज़ाइन करेंगे, वो कितनी खूबसूरत दिखती है और कि, कितनी यूज़र फ्रेंडली है, ये दो बहुत अहम बातें हैं जो डिज़ाइनिंग में काम आती हैं। बताने के लिए अंकुश मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। अंकुश, किस तरह से फिर डिज़ाइनिंग का काम आप लोग आगे बढ़ाते हैं?
सर उसके लिए क्या हमें सबसे पहले क्लाइंट्स के आइडियाज़, थॉट्स, ठीक है, इसको एक साथ रखते हुए तो उसके मतलब कि उसके ध्यान में रखते हुए बनाना होता है, जिसमें कि हमें अपना यूएक्स यूज़र एक्सपीरियंस भी देखना होता है कि कोई बटन बटन यूज़ करते हैं तो कोई बटन कहाँ पे है, क्यों लगा है, किस लिए लगा है, तो वो सब देखना होता है। उसके फिर उसमें हम यूआई यूज़र इंटरफेस उसके लिए फिर बाद में डिज़ाइन किया जाता है, जिससे कि हमारे यूज़र इंटरेक्ट हो उससे। इसके लिए हमें हमारे पास सॉफ्टवेयर हैं एडोबी का, फ़ोटोशॉप, इलस्ट्रेटर, एक्सडी एंड हमारे पास है स्केच, ठीक है। इसके मतलब प्रोटोटाइप होता है, इसके लिए हमें यूज़ करना होता है ज़ेपलिन और मार्बल, इनविजन, ये सब ऐप यूज़ करके सॉफ्टवेयर यूज़ करने के बाद फिर एक प्रोडक्ट निकलता है। उसके बाद उसकी फिर टेस्टिंग करते हैं हम, यूज़र टेस्टिंग, जैसे कि आप आम लोगों के पास भेजकर, तो उससे पता लगता है कि हमारे यूएक्स में क्या फॉल्ट है, क्या नहीं है।
तो वो पसंद करने का क्राइटेरिया क्या होता है?
सर वो अब ट्रेंडिंग जो ट्रेंड में होता है, जैसे कि अब ट्रेंडिंग में चला है, ग्रेडियंट चला हुआ है, ठीक है, तो बटन्स का भी होता है कि ये रेक्टेंगल है या कर्व है या आपका राउंड है। तो सर इसे ट्रेंड मतलब कि टाइम टाइम पे चेंज होता रहता है। बाकी जैसे आप मार्केट में देखेंगे अदर्स ऐप हैं तो उनसे रेफरेंस सब लेके जब करा जाता है।
Kaamyaab Hindustan. एक, एक कन्वेंशनल तरीका होता था, आपने देखा काम करने का, किस तरीके से आ, दफ्तरों में काम होता था, लेकिन वो वर्क कल्चर भी अब धीरे धीरे बदलता जा रहा है। ये टाउन हॉल का माहौल है Fluper में, और एक बार ज़ोरदार तालियां हो जाएं, पता लगे कि कितने लोग हैं यहाँ पर। सारे यंगस्टर्स हैं, तीस साल या उससे कम की उम्र के ये तमाम नौजवान हैं, और इसको कहते हैं नौजवान हिंदुस्तान, इसको कहते हैं स्टार्टअप इंडिया, इसको कहते हैं यंग इंडिया, Kaamyaab Hindustan. और अंशुल और उनकी ये पूरी टीम इसी तरह से काम कर रही है। आने वाले कई स्टार्टअप्स के लिए एक मिसाल भी बन रही है। मेरी तरफ से आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं। एक बार ज़ोरदार तालियां फिर अपने लिए। तो मुझे उम्मीद है आप Fluper की कहानी से ज़रूर कुछ सीखेंगे। तो ये बदलते भारत की तस्वीर है, बदलते हिंदुस्तान की तस्वीर।
ये पूरी Fluper की टीम इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, अंशुल हमारे साथ मौजूद है। एक अच्छी बात चलते चलते जो हम आपको बताना चाहते हैं वो ये कि अंशुल ने भारत सरकार के लिए भी स्टार्टअप इंडिया से जब वो जुड़े तो कुछ एप्लीकेशंस बनाए हैं जिनके बारे में वो खुद आपको जानकारी देंगे।
पहली जो हमने शुरुआती दौर में ही एप्लीकेशन बनाई थी जो आज के टाइम पे बहुत फेमस हुई है, वो स्वच्छ भारत की है, जिसके अंदर आप फ़ोटो खींचें, फ़ोटो खींचने के बाद आप उस एरिया को सिलेक्ट करें कि जहाँ पे गंदगी है और वो सीधा सीधा क्लीनिंग कमेटी के पास चली जाती है, जहाँ पे वो एनालाइज करते हैं कि वो सच भी है या झूठ भी है। तो ये एप्लीकेशन हमने बहुत पहले बना के स्टार्टअप इंडिया में प्रमोट करी और आज आप देख सकते हैं कितनी बड़ी एप्लीकेशन बनी और स्वच्छ भारत को आज ड्राइव कर रहा है। दूसरी सबसे बड़ी आ, कामयाबी मान लीजिए, बहुत बड़ी एप्लीकेशन जो हमने बनाई जिसका नाम है उड़ान, जो rural electrical commission of India के लिए हमने बनाई, जिसके अंदर आ, पूरे इलेक्ट्रिकल इंफॉर्मेशंस हैं, डेटा सेंटर्स कहाँ कहाँ पे नोड्स हैं, कहाँ कहाँ पे इलेक्ट्रिकल पॉइंट्स फेल होते हैं या फिर कहाँ पे सक्सेसफुल होते हैं, वो पूरी एप्लीकेशन हमने बनाई। अभी जो तीसरी हम एप्लीकेशन पे अभी आगे जाके आप शुरुआती दौर में काम करने वाले हैं वो है केंद्रीय विद्यालय एप्लीकेशन, जो अपना खुद का प्लेटफॉर्म ला रही है ई लर्निंग का, आपका क्या नाम है, पूरा का पूरा, जिसके अंदर स्टूडेंट्स एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सकते हैं, टीचर्स एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सकते हैं।
तो देखिए, ये भी एक बड़ा सबक है जो आपको स्टार्टअप होने के नाते सीखना है कि स्टार्टअप होने के साथ साथ सोशल एंटरप्रेन्योरशिप, देश के विकास में आप किस तरह शरीक हो सकते हैं, जो बड़ी योजनाएं हैं उस उसमें किस तरह से आप शामिल हो सकते हैं, इसको भी जहन में ज़रूर रखें। तो ये Fluper की टीम है और आप देख रहे हैं Kaamyaab Hindustan की ये कहानी आगे भी हम जारी रखेंगे। फिलहाल आप हमारे साथ बने रहे, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।